पैंडमिक ईयर में गेमिंग इंडस्ट्री का वर्थ 180 बिलियन डॉलर्स हुआ था which is way greater than the music industry itself. News में हम सब सुन रहे हैं कि Facebook is getting into metaverse, Google is about to get into metaverse, and ये सब होते टाइम हमें एक सवाल बिल्कुल आता है कि गेमिंग इंडस्ट्री में जाए कैसे या फिर Game Development क्या होता है। So hey guys, welcome back to this channel. आज की वीडियो में हम वही कवर करेंगे कि गेमिंग क्या होता है, Game Development क्या होता है, and at the same time हम Game Development शुरू कैसे कर सकते हैं स्क्रैच से। ये सब चीज़ें हम इस वीडियो में जानेंगे, तो वीडियो को एंड तक देखिए। एंड अगर आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए चैनल को, and at the same time share कीजिए वीडियो को अगर आपको वीडियो पसंद आ रहे तो। तो शुरू करते हैं फिर वीडियो को। सो, बचपन में सबने अपने आई जी आई, जी टी ए ये सब गेम्स खेले होंगे। मैंने खुद बहुत ज़्यादा, मैं आई जी आई का सबसे बड़ा फ़ैन था। मैं अभी भी अगर टाइम मिला तो फॉर श्योर मैं जी टी ए खेलने का ट्राई करता हूँ, क्योंकि वो हमारा मतलब बचपन बना रहा था। लेकिन आजकल अगर हम गेमिंग देखें तो उसका मार्केट बहुत ही ज़्यादा अमेजिंग हो गया है और वो ऑलमोस्ट जिसे कहते हैं कि फट गया है मार्केट, वैसे हो गया है। उसका रीज़न ही वही है कि पैंडमिक में जो हम ज़्यादा टाइम स्पेंड कर रहे थे, वो ज़्यादा से ज़्यादा लोग घर पर बैठकर गेमिंग पर स्पेंड कर रहे थे। तो ये सब चीज़ें, ये सब जो फैक्टर्स है, इसी का यही रीज़न है कि गेमिंग इंडस्ट्री इतनी ज़्यादा बूम हो रही है। तो अगर हम Game Development की बात करें तो उसमें कुछ सब पार्ट्स होते हैं जिसके बारे में सबसे पहले डिस्कस करते हैं। सबसे पहले होता है कि आपका कोडिंग या programming, मतलब कि आपको ऑब्वियसली अगर कुछ भी डेवलप करना है तो आपको उसके लिए कोडिंग तो करना पड़ेगा। तो डेवलपमेंट के साइड में सबसे पहले आता है कोडिंग। तो कोडिंग में आप क्या करते हो कि प्रोग्राम करते हो कि एनवायरनमेंट कैसा होगा, एक रूल्स जो होते हैं रूल्स सेट करते हो। सपोज हम बहुत ही ज़्यादा इजी गेम बना रहे हैं, जैसे कि आप समझ लो टिक टैक टो बना रहे हो आप, तो टिक टैक टो गेम में आप जो रूल्स होते हैं कि, कि तीन शेप्स अगर एक लाइन में आए, जो यूज़र है वो, वो जीत जाएगा। सो ये एक रूल है जो हम लोग programming में, कोडिंग में लिखते हैं। सो बेसिकली वही है कि programming में सारे रूल्स हो गया, एनवायरनमेंट कैसे होगा, ये सब चीज़ें लिखते हैं। उसके बाद आता है डिज़ाइनिंग का पार्ट। डिज़ाइनिंग मतलब क्या कि एनवायरनमेंट कैसा दिखना चाहिए। अभी सपोज अगर आप कोई भी गेम, जैसे कि आप पबजी खेल रहे हो तो वो तो बैन हो गया, बट एनीवेज कभी ना कभी तो खेला ही होगा। सो उसका जो एनवायरनमेंट होता है, अलग अलग मैप्स है, सो वो कैसे दिखने चाहिए, थ्री डी ऑब्जेक्ट्स कैसे दिखने चाहिए, टू डी ऑब्जेक्ट्स कैसे दिखने चाहिए, ये सब जो चीज़ें हैं वो आपके डिज़ाइनिंग में आती है। फिर आपका आता है साउंड। साउंड में क्या होता है कि अगर आप बुलेट शूट कर रहे हो तो बुलेट का आवाज़ कैसे आना चाहिए और कौन से टाइम पर आना चाहिए। उसके बाद कोई भी अगर आप पॉइंट स्कोर करते हो तो उसका आवाज़ कैसे आना चाहिए। कोई बहुत सारे गेम्स होते हैं, मतलब कि, अ, स्पोर्ट्स के गेम्स होते हैं, तो उसमें आपको बैकग्राउंड नॉइज़ आता है, मतलब कि आपको क्राउड का नॉइज़ आता है। सो ये सब जो चीज़ें हैं ये सब आपके साउंड में आता है, साउंड डिज़ाइनिंग पार्ट में आता है। सो बेसिकली ये तीन चीज़ें सबसे इंपॉर्टेंट है कोई भी गेम बनाने के लिए। सो पूरे अगर Game Development की बात करें तो उसमें दो पार्ट्स है। तो एक मतलब कि एक गेमिंग स्टूडियोज़ बनाते हैं बड़े बड़े जायंट कंपनीज, और दूसरा इंडिविजुअली एक आदमी गेम बनाता है। सो बड़े बड़े स्टूडियोज़ मतलब कि आपने बचपन में I am sure आपने क्रिकेट ज़ीरो ज़ीरो सेवन खेला होगा। सो वो तो मतलब कि ड्रीम गेम होता था सब लोगों का कि उस वो खेलना ही है। कभी भी अगर चार दोस्त मिल के बैठे हैं तो वो तो गेम खेलते ही थे लोग।
तो जो क्रिकेट का था वो उसमें अगर आप स्टार्टिंग में थोड़ा ध्यान देते होगे तो वो ई ए स्पोर्ट्स करके लिख के आता था, electronic arts sports. So basically वो एक गेमिंग स्टूडियो है जो अलग अलग गेम्स बनाता है। इवन आप अगर प्ले स्टोर पे जाओगे तो ई ए स्पोर्ट्स के बहुत सारे गेम्स आपको मिल जाएंगे। सो, वही है कि ऐसे अलग अलग स्टूडियोज़ है जो हर एक जो हर एक छोटे छोटे चीज़ को, जैसे मैंने आपको सब पार्ट्स बताए, सो वो एक एक सब पार्ट्स के ऊपर काम करके अलग अलग लोगों को लगाकर एक बड़ा गेम बना सकती है। लेकिन एट द सेम टाइम छोटे गेम्स भी बना सकते हो आप जो इंडिविजुअल लेवल पर बना सकते हो। सो, हमें मतलब कि जिसे developer बनना है उसे सबसे पहले तो इंडिविजुअल लेवल पर ही छोटे छोटे गेम्स बनाने पड़ेंगे और उसके बाद ही वो ऐसे उसके बाद ही वो एक प्रॉपर जॉब या फिर जो भी डेवलपमेंट का उसका जर्नी है वो शुरू कर सकता है। तो Game Development के लिए आपको गेम इंजन एक होना बहुत ज़रूरी है। मतलब आप जैसे कि आप फोटो एडिट करने के लिए फोटोशॉप यूज़ करते हो, वीडियो एडिट करने के लिए प्रीमियर प्रो यूज़ करते हो, तो हम लोग ये टूल्स क्यों यूज़ करते हैं कि उसमें बहुत सारी इनबिल्ट चीज़ें होती है। लेकिन एट द सेम टाइम अगर आपको डेवलपमेंट करना है, जैसे गेमिंग डेवलपमेंट करना है, आपको एक गेम इंजन लगेगा। सो गेम इंजन अलग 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 टाइप्स के होते हैं, मतलब कि थ्री डी के लिए अलग होता है, टू डी के लिए अलग होता है, फिर बाकी थ्री डी टू डी दोनों के लिए अलग होता है। तो तो गेम इंजन्स की बात करें तो उसमें unity आता है, unreal engine आता है, ईग्रेट इंजन आता है, उसके बाद सोर्स मेकर आता है, उसके बाद गेम मेकर आता है। सो बेसिकली ये बहुत सारे, ये कुछ फेमस नाम है, लेकिन इससे भी बहुत ज़्यादा गेमिंग इंजन्स हैं जो अलग अलग फ्रेमवर्क्स अलग अलग चीज़ों के लिए बनाए गए। तो इनमें से अगर बात करें तो unity और unreal engine सबसे ज़्यादा पॉपुलर और सबसे ज़्यादा यूज्ड गेमिंग इंजन्स है। तो अगर हम बात करें कि unity के बारे में, तो unity एक बहुत ही beginner friendly at the same time एक बहुत एडवांस मतलब कि सॉफ्टवेयर है। तो अगर आप उसे यूज़ करना सीख गए तो आप बहुत सारी चीज़ें सीख सकते हो एंड आप बहुत ईजीली अच्छे अच्छे लेवल के गेम्स बना सकते हो उसमें। अगर हम unreal engine की बात करें करें तो वो Game Development में बेस्ट सॉफ्टवेयर माना जाता है और उसमें सबसे ज़्यादा हाई क्वालिटी के गेम्स जो है वो डेवलप होते हैं unreal engine. तो अगर आपने फोर्टनाइट खेला होगा तो फोर्टनाइट भी unreal engine से ही बनाया गया है। तो ऐसे इतने ज़्यादा हाई लेवल के गेम्स जो है वो इसमें बन सकते हैं। तो बेसिकली ये बहुत ही ज़्यादा पावरफुल एक प्लेटफॉर्म है, एक बहुत ही ज़्यादा पावरफुल एक प्लेटफॉर्म है जहाँ पर आप Game Development कर सकते हो। ऑब्वियसली दोनों भी जो सॉफ्टवेयर है उन्हें सीखना फिर टाइम कंज्यूमिंग हो सकता है, लेकिन अगर हम स्टेप वाइज जाएँ तो सबसे पहले आपको एक programming लैंग्वेज सीखनी पड़ेगी जो ये गेमिंग इंजन्स के ऊपर वर्क करती है। जैसे कि जो unreal engine है उसके ऊपर सी प्लस प्लस ही वर्क करती है, मतलब सी प्लस प्लस लैंग्वेज आपको सीखनी पड़ेगी, पूरी इन डेप्थ नहीं सीखनी पड़ेगी, लेकिन बेसिक्स तो आपको पता होना चाहिए, बेसिक फंडामेंटल्स आपको पता होने चाहिए। उसके बाद अगर हम unity की बात करें तो उसमें आपको सी शार्प आना चाहिए। सो सी शार्प तो उसी लैंग्वेज में ये पूरा जो कोडिंग होता है वो होता है उसमें। सो बेसिकली आपको वो लैंग्वेज भी बेसिक बेसिक फंडामेंटल्स आपको आने चाहिए। तो अगर रिसोर्सेज की बात करूँ तो सबसे पहले तो Free Resources की बात कर लेते हैं। तो Free Resources में आपको फ्री कोड कैंप, आपको फ्री कोड कैंप का एक बहुत अच्छा कोर्स मिल जाएगा और जो एक सात या आठ घंटे का एक प्रॉपर ट्यूटोरियल है, उसका लिंक भी डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा। सो बेसिकली वो वही है कि पूरा जो Game Development है उसका बेसिक्स उन्होंने दिया है उसमें, तो बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग है। अगर कोई भी ट्राई आउट करना चाहता है तो बिगिनर्स के लिए एक बहुत ही अच्छा ये गाइड होगा, तो बिल्कुल वो जाके आप चेक कर सकते हो। तो गेमिंग के लिए यूडेमी के कोर्सेज भी बहुत अच्छे अच्छे आते हैं, तो उसके भी मैं लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा। लेकिन बेसिकली अगर आपको शुरू करना है तो मैं तो सजेस्ट करूँगा कि आप unity से शुरू करें, क्योंकि unity एक थोड़ा सा ईजी सॉफ्टवेयर है एंड मल्टीपर्पज़ है, मतलब इससे आप ए आर वी आर ये भी डेवलप कर सकते हो। तो unity के ऊपर भी फ्री को फ्री कोड कैंप का एक बहुत अच्छा ट्यूटोरियल है, वो आप देख सकते हो। तो unity भी आपको समझ में आ जाएगा and at the same time आपको एक अच्छा किक स्टार्ट भी मिल जाएगा। इवन unity का खुद का डॉक्यूमेंट भी है जिसमें उन्होंने बहुत अच्छी तरीके से सब चीज़ें समझाई है, तो वो भी आप चेकआउट कर सकते हो, उसका भी डिस्क्रिप्शन में लिंक मैं दे दूँगा। तो अगर हम लोग, जैसे हम लोग हर डेवलपमेंट के वीडियो में बात करते हैं सिस्टम रिक्वायरमेंट्स की, तो अगर हम गेम डेवलप करना चाहते हैं तो आपका पीसी या फिर आपका जो लैपटॉप है वो बहुत ज़्यादा हाई एंड होना चाहिए, उसमें अच्छे ग्राफिक, अच्छे लेवल का ग्राफिक कार्ड होना चाहिए and at the same time आपका रैम जो होता है वो भी काफ़ी अच्छा होना चाहिए, आपका स्टोरेज कैपेसिटी बहुत अच्छा होना चाहिए। क्योंकि अगर हम लोग सॉफ्टवेयर की बात करें तो unreal engine ये हो गया, तो ये मिनिमम आपका आठ जी बी रैम तो आपको लगेगा ही, तो मिनिमम आपका आठ जी बी रैम तो लगेगा ही and at the same time graphics card भी लगेगा, क्योंकि जो भी आप देखते हो गेम्स में वो सब ग्राफिक्स ही होता है। तो अगर आपको ट्राई आउट करना है नया नया चीज़ तो आपको ग्राफिक्स कार्ड तो लगेगा ही। तो मिनिमम आपको एट जी बी रैम तो ये तो रिक्वायरमेंट होनी ही चाहिए, नहीं तो फास्ट नहीं चलेगा ये पूरा सेटअप आपका, काफ़ी मतलब लैग कर सकता है, जो मतलब आपको इंटरेस्टिंग नहीं लगेगा। तो इसलिए first year second first year में तो obviously not recommended to anyone game development. अगर बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट है तो बिल्कुल फर्स्ट ईयर से शुरू कर सकते हैं, लेकिन ट्राई आउट करना है तो ये Game Development तो ट्राई मत करो, मतलब उससे शुरुआत मत करो, ऐसा ही मैं कहूँगा। सो यस आई गेस काफ़ी चीज़ें हमने डिस्कस कर ली आज, तो I guess that's it from my side. अगर आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ शेयर कीजिए लोगों के साथ, सब्सक्राइब कीजिए चैनल को and stay tune to this channel. Thank you.